हेलो दोस्तों, मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहता हूँ कि काफ़ी लंबे समय से वीडियो नहीं आ पा रही थी। इसका रीज़न ये है कि मेरा तबीयत काफ़ी ज़्यादा खराब हो गया था।
थी।
आप मेरी आवाज़ से पता लगा ही सकते हैं कि मेरा गला अभी भी बैठा हुआ है।
ऊपर
ऊपर से अभी मेरे एग्जाम भी चल रहे हैं, इसलिए प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूँगा, जैसे मेरा तबीयत ठीक हो जाता है पूरी तरह से और एग्जाम खत्म हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे इस एपिसोड को।
तो
एपिसोड के स्टार्टिंग में सनवू वेम्पायर लॉर्ड के बारे में बता रहा होता है कि वेम्पायर लॉर्ड एक बहुत ही पावरफुल क्रिएचर है। वो अपनी पावर को बढ़ाने के लिए ब्लड का यूज करता है, वो ब्लड को पी के अपनी पावर को बढ़ाता है और वेम्पायर लॉर्ड जिसके भी ब्लड को पीता है उसको अपने कंट्रोल में कर लेता है, उसे अपना सबऑर्डिनेट बना सकता है वो।
है।
और मेरी प्रीवियस लाइफ में वेम्पायर लॉर्ड एक डबल ए रैंक का क्रिएचर था जो काफी ज्यादा पावरफुल था और ये पावरफुल होने के साथ साथ काफी ज्यादा इविल भी था, ये काफी ज्यादा बुरे काम करता था, इसलिए मुझे इससे निपटने का टास्क मिला था और एक हंटर होने की वजह से मुझे इस टास्क को पूरा करना ही था, इसलिए मुझे इससे फाइट करनी पड़ी। लेकिन भले ये कितना भी ज्यादा पावरफुल क्यों ना हो, लेकिन एक नेक्रोमेंसर के सामने इसकी स्किल एकदम बेकार है, कुछ भी नहीं है। इसलिए मैंने बड़ी आसानी से वेम्पायर लॉर्ड को एलिमिनेट कर दिया था, खत्म कर दिया था। मैं काफी लकी हूँ कि मैंने अपनी प्रीवियस लाइफ में वेम्पायर लॉर्ड से फाइट किया था, जिसकी वजह से मुझे ये पता लगाने में ज्यादा टाइम नहीं लगा कि लीडर कॉक एक वेम्पायर की शक्तियों का यूज कर रहा है। लेकिन मैं ये देख के काफी हैरान हूँ कि लीडर कॉक एक मॉन्स्टर की शक्तियों का यूज कर रहा है, क्योंकि मेरे प्रीवियस लाइफ में कोई भी ह्यूमन किसी भी मॉन्स्टर की पावर को हैंडल करने के लायक ही नहीं था, यूज ही नहीं कर सकता था। अगर गलती से उन्होंने किसी मॉन्स्टर की पावर को ऑब्टेन कर लिया या इस्तेमाल करने की कोशिश किया तो वो लोग खुद एक मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो जाते थे या उनकी बॉडी एक्सप्लोड कर जाती थी, मारे जाते थे वो लोग एक्सप्लोड करके। सच में मैं अभी तक विश्वास नहीं कर पा रहा हूँ कि लीडर को करप्टेड माने का यूज कर पाया बिना पागल हुए। मैं तुम्हारी पावर और एबिलिटीज को एक्नॉलेज करता हूँ, सच में तुम काफी कैपेबल थे, लेकिन तुमने एक ही गलती की, तुमने बुराई का रास्ता चुना, तभी आज तुम्हारी ये हालत है। ये सब सुन के लीडर कॉक अपनी दर्द भरी आवाज में कहते हैं, आखिरकार तुम क्या बकवास कर रहे हो मॉन्स्टर, उनकी पावर्स, तुम क्या बोल रहे हो? मैं जिस पावर का यूज कर रहा हूँ, मेरे पास जो पावर है उसे पाने के लिए मेरे ब्लड क्लैन सेक्ट ने काफी ज्यादा वेट किया है, थाउजेंड्स ऑफ ईयर। इन हजारों सालों की मेहनत के बाद मेरे ब्लड क्लैन सेक्ट ने इस पावर को ऑब्टेन करने में सक्सेस हो पाए हैं। ये सुनकर सनवू अपने मन में कहता है, जिस तरह लीडर कोक अपने सेक्ट के बारे में बता रहा था, मुझे लगता है कि ये कोई डिमोनिक सेक्ट है, लेकिन ऐसे ही मैं इसको सच नहीं मान सकता हूँ बिना किसी प्रूफ के। मुझे लगता है कि मुझे इससे और थोड़ी जानकारी निकलवानी चाहिए। हालांकि लीडर कोक ने जैसा कहा कि इसके सेक्ट ने इस पावर को पाने के लिए हजारों सालों का वेट किया है, तो मेरे अंदाजे से इसका सेक्ट कोई ऐसा सेक्ट होगा जो हजारों सालों से छुप के रह रहा है लोगों से। धीरे धीरे करके मुझे इस चीज में और भी ज्यादा इंटरेस्ट आने लगा है, लेकिन इससे और भी ज्यादा जानकारी निकलवा लेने से पहले अपनी सेफ्टी के लिए इसके माना की के लाइब्रेरी को डिस्ट्रॉय कर देता हूँ, ताकि ये अपने माना को यूज ना कर पाए। यही कहने के साथ सनवू लीडर कॉक के ऊपर अपने पंच से अटैक करता है और लीडर कॉक के माना लाइब्रेरी को डिस्ट्रॉय कर देता है। और डिस्ट्रॉय करने के बाद लीडर कॉक को गले से पकड़ के उसे ऊपर उठा के कहता है, तुमने जो आज तक इतने ज्यादा इनोसेंट लोगों को मारा है उसके सामने आज जो तुम्हारी हालत है वो तो कुछ भी नहीं है। और लीडर कॉक सनवू से दर्द में कहराते हुए कहता है, मुझे मार दो, मुझे खत्म कर दो, मुझे ज़िंदा नहीं रहना है। लेकिन तभी सनवू किसी चीज़ को देख के काफ़ी हैरान हो जाता है। वो देख के कहता है, क्या एक स्किन मास्क? तभी सनवू लीडर कॉक के चेहरे से उसके स्किन मास्क को हटा देता है। तो हमें दिखाया जाता है लीडर कॉक का चेहरा पूरी तरह से खराब हो चुका होता है। लीडर कॉक के चेहरे को देख के तो सनवू भी काफ़ी हैरान हो जाता है, लेकिन तभी उसे अचानक अपने सर में काफ़ी दर्द महसूस होने लगता है और सनवू को लगता है कि वो काफ़ी सारी पट्टियों में लिपटा हुआ है। इसकी वजह से सनवू के हाथ से लीडर कॉक भी छूट जाता है और अपने सर को पकड़ लेता है और दर्द में कहते हैं, आखिरकार ये कौन सी यादें है जो मेरे सर में अचानक से आने लगी है? मुझे जहाँ तक याद है मैंने इसकी सारी यादें देख ली थी। तभी सनवू को अपनी मेमोरीज में लीडर कॉक दिखते हैं, जो सनवू से कहे होते हैं, यंग मास्टर, काफ़ी लंबा समय हो गया आपसे मिले हुए। तभी हमें दिखाया जाता है सनवू वहाँ पे काफ़ी सारी पट्टियों में लिपटा हुआ होता है, जिसे देख के लीडर कॉक कहते हैं, फ़र्स्ट यंग मास्टर, सच में तुम काफ़ी अच्छे थे, लेकिन दुर्भाग्य से तुम्हें मरना पड़ा, लेकिन तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें फिर से ज़िंदा करूँगा और तुम्हारे ज़रिए तुम्हारे पूरे यून क्लैन को कंट्रोल करूँगा और मेरे ब्लड सेक्ट के लिए तुम्हारा सेक्ट एक फाउंडेशन के तौर पे गिना जाएगा। लीडर कॉक के इतना कहने के साथ ही सनवू अपनी उस मेमोरी से बाहर आ जाता है और हैरान होते हुए कह रहा होता है, सच में ये मेमोरीज काफ़ी भयानक थी, अब मुझे मेरे सारे सवालों का जवाब मिल रहा है। अभी तक इस बॉडी के प्रीवियस ओनर के साथ जितनी भी चीज़ें हुई थी, इन सारी चीज़ों के पीछे का मास्टरमाइंड यही बंदा था, जिसने सोचा था कि फ़र्स्ट यंग मास्टर की बॉडी पे कब्जा करके वो पूरे यून क्लैन को कंट्रोल करेगा, लेकिन इसका प्लान तब फेल हो गया जब फ़र्स्ट यंग मास्टर की बॉडी में मैं reincarnate होगा, मेरी आत्मा इसके बॉडी में आ गई। इन सारी चीज़ों को जानने के बाद सनवू को काफ़ी ज्यादा गुस्सा आता है। वो गुस्से में लीडर कॉक के बाल को पकड़ता है और लीडर कॉक से कहता है, तुम कमीने कहीं कि तुम जल्दी से अपने ब्लड सेक्ट के बारे में और भी ज़्यादा मुझे इन्फॉर्मेशन दो। यही कहने के साथ सनवू फोर्सफुली लीडर कॉक से इन्फॉर्मेशन निकलवाने लगता है। जैसे लीडर कॉक इन्फॉर्मेशन उगलने लगता है, अचानक से उसकी बॉडी में कुछ होने लगता है और उसके पूरी बॉडी में पॉइजन फैल जाता है और वो मारा जाता है। ये देख के सनवू काफ़ी हैरान हो जाता है। वो हैरान होते हुए कह रहा होता है, जैसे ही मैंने इसे ज़बरदस्ती इन्फॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश की तो अचानक से इसकी बॉडी में पॉइजन फैल गया और मैं कुछ कर पाता उससे पहले ही ये मारा गया। क्या सच में इस वर्ल्ड में कोई इतना ज़्यादा पावरफुल है कि ऐसा कर सकता है? सनवू के इतना कहने के साथ ही सनवू के पास सिस्टम की काफ़ी सारी नोटिफिकेशन आने लगती है, जहाँ उसे बताया जाता है, तुमने वेम्पायर लॉर्ड के सबऑर्डिनेट को मारा है, जिसकी वजह से तुम्हें रिवॉर्ड के तौर पे माना स्टोन दिया जा रहा है और तुम्हारा एक्सपी भी मैक्स हो चुका है, जिसकी वजह से तुम लेवल अप करके लेवल पैंतीस पे आ चुके हो। लेवल अप करने की वजह से तुम्हारी नेक्रोमेंसी की जो स्किल है वो रैंक ए पे आ चुकी है और उसके कुछ लॉक स्किल भी अनलॉक हो जाता है। उसके स्किल के अंदर जो मास्टरी होती है वो भी बढ़ जाती है। इतने सारे नोटिफिकेशन को देखने के बाद सनवू भी काफ़ी हैरान होता है। वो हैरान होते हुए कह रहा होता है, आखिरकार ये लीडर को किस तरह का मॉन्स्टर है जिसकी वजह से मुझे इतने सारे रिवॉर्ड मिल गए, वो भी एक साथ ही। लेकिन इन सब के बावजूद भी मैं अभी इतने ज़्यादा ताकतवर नहीं हूँ कि ब्लड सेक्ट से निपट सकूँ। मुझे जल्दी से जल्दी ब्लड सेक्ट के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकलवाना होगा ताकि फ्यूचर में जब मेरी उससे फाइट हो तो उन्हें मैं बड़ी आसानी से कुचल सकूँ। इसी के साथ हमारा सीन चेंज होकर लीडर जिन्हू को दिखाया जाता है, जो धुंध को गायब होते हुए देख के कहते हैं, फाइनली ये धुंध अब कम होने लगी। आगे वो अपने सभी लोगों से कहते हैं, सभी लोग सुनो, जल्दी से हमारे क्लैन लीडर को ढूंढो और उन्हें ढूंढ के प्रोटेक्ट करो। लेकिन जैसे ही वहाँ से पूरी तरह से धुंध गायब होती है तो वो देखते हैं कि उनके सामने ही सनवू खड़ा है, जिसे सही सलामत देख के वो सभी लोग काफ़ी ज्यादा खुश हो जाते हैं। तभी सनवू उन सभी से कहता है, रेड क्लाउड फैक्शन अब पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुका है, उनमें से अब कोई भी ज़िंदा नहीं बचा, ये बैटल यहीं पे ओवर होती है।
ये सुनकर वो सभी लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं, वो अपनी जीत का जश्न मनाने लगते हैं। तभी हमारा सीन चेंज होता है, हमें कहीं और का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे काफ़ी सारे साउल इकट्ठा हुए होते हैं। तभी वहाँ पे दो साउल आपस में बहस करने लगता है, उनकी बहस कोई भी काम की नहीं, इसलिए स्किप कर रहा हूँ मैं। उन दोनों को ऐसे बहस करते हुए देख के वहाँ पे तीसरा बंदा कहता है, मुझे लगता है कि तुम दोनों को शांत हो जाना चाहिए, तुम लोग ये भूलो मत, ये डीमन गॉड का कैसल है, तुम यहाँ पे ऐसे नहीं कर सकते हो। ये सुनकर वो दोनों ही शांत हो जाते हैं। आगे फिर से वो तीसरा साउल कहता है, जबकि सब यहाँ पे आ ही गए हैं तो चलो अब इस मंथली मीटिंग को स्टार्ट किया जाए। मीटिंग स्टार्ट होते ही एक दूसरा साउल कहता है कि एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है। ये सुनकर दूसरा साउल कहता है, आखिरकार किस तरह की प्रॉब्लम हुई है? ये सुनकर दूसरा साउल कहता है, जेंजिंग में एक इंसिडेंट हो गया है, मैंने जो वहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन स्क्वाड रखी थी वो पूरी तरह से वाइप आउट हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, जिसकी वजह से मैंने वहाँ पे जब कुछ लोगों को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भेजा तो वहाँ पे कुछ भी सस्पिशियस नहीं निकला। वहाँ की हालत को देख के ऐसा लग रहा था कि दो ग्रुप के बीच में बस फाइट हुई है। ये सुनकर वो दूसरा साउल पूछता है, क्या ऐसा हो सकता है कि वो लोग मरने से पहले अपने पीछे हमारे ट्रेसेस छोड़ के गए हो? ये सुनकर वो दूसरा सॉल बताता है, मैंने जिन लोगों को भेजा था वहाँ पे एरिया को सर्च करने के लिए, तो उन्होंने जब एरिया को सर्च किया तो हमें ये पता चला कि हमारे स्क्वाड को जिन्होंने वाइप आउट किया था वो लोग वायलेंट थंडर बॉम्ब जैसे अटैक का यूज कर रहे थे। ये सुनकर दूसरा सॉल पूछता है, आखिर कितना डैमेज हुआ है? ये सुनकर वो बताता है, वहाँ पे एक समेन था और ब्लड असुरा स्क्वाड थी। ये सुनकर दूसरा सॉल कहता है, इसका मतलब वहाँ पे कोई भी मेजर डैमेज नहीं हुआ, ये काफी ज्यादा अच्छा है। लेकिन आखिरकार उन सभी का किस क्लैन से फाइट हो गया था? वो बंदा बताता है यून क्लैन से। दूसरा कहता है यून क्लैन, क्या उन कमजोरों लोगों से वो मारे गए? ये कितना शर्मनाक है। तभी वहाँ पे एक दूसरा साउल होता है, वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। वो गुस्से में कहता है, आखिरकार उन कमजोर लोगों की हिम्मत कैसी हुई हमारे स्क्वाड को वाइप आउट करने की? मैं उन सभी लोगों को खत्म कर दूंगा, उनके क्लैन के एक एक मेंबर को खत्म कर दूंगा, उनमें से किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। ये सुनकर दूसरा साउल कहता है, शांत हो जाओ, ये सही समय नहीं है, सही समय आने पे हम सभी को खत्म कर देंगे, इसलिए सही समय आने का वेट करो, तब तक हमारे क्लैन की पहचान का पता किसी को भी नहीं चलना चाहिए। तो चलो अब इस मीटिंग को यहीं खत्म करते हैं और इसी के साथ आज का हमारा ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं और फिर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में, बाय।